नमस्कार दोस्तों, बोल्ड स्काई में आप सभी का स्वागत है चट पूजा का पर्व दिवाली के 6 दिन बाद धूमधाम से मनाया जाता है खास दोर पर यूपी, बिहार और जारकंड में चट की रौनक होती है आस्ता का महापर्विष छट कार्तिक महा के शुकल पक्ष की चतुरति स्पिथी से शुरू हो जाता है और चार दिन तक चलता है कार्तिक के शुकल पक्ष की श्टी पिथी बव्रती, छटी मया और सूरे देव का पूजन करते हैं संतान की दीरगाईयों, सवभागय और खुशाहल जीवन के लिए चट पूजा में 36 घंटे का नरजला उफ्रत रखा जाता है चट पूजा के दूसरे दिन खरना किया जाता है आईए आपको बताते हैं कि खरना वाले दिन क्या करना चाहिए या नहीं खरना चाहिए खरना के दिन नमक योगत भोजन नहीं किया जाता इस दिन सिर्फ एक समय गुड़ की खीर दिन नमक की पूड़ी का ही सेवन किया जाता है वरती इसके बाद 36 घंटे का नरजला वरत रखती है पता दे कि सूरे देव को अर्ग देने वाला पात्र तामबे या पीतल का हो सूरे को कभी भी स्टील, चांदी, प्लास्टिक, कांच के पात्र में जल नहीं देना चाहिए वरत रख रही महिलाओं को वरत के दोरान बैड या चार पाई पर नहीं सोना चाहिए वो फर्ष या दरी या चादर बिछा कर सूए है चटपूझा का प्रसाद चूलहे पर बनाएं और इसे ऐसी जगा पर बनाएं जहर डेली का खाना ना बनता हो चटपूझा के दोरान नशाना करे इस दोरान घर में छगड़ा न करे वरना छटी माधा नरास हो सकती है झाल झाल